नमस्कार। पिछली वीडियो में हमने गुरु पर्वत के विषय में जाना। गुरु पर्वत किस स्थान पे होता है, इसके सीमा क्षेत्र कौन से हैं, गुरु पर्वत बहुत अधिक उभरा हो तो हमारे जीवन पे क्या प्रभाव रहते हैं, गुरु पर्वत दबा हो तो हमारे जीवन पे क्या प्रभाव रहते हैं, गुरु पर्वत समतल हो तो हमारे जीवन पे क्या प्रभाव रहते हैं। इसके बाद हमने पढ़ा कि गुरु पर्वत के ऊपर शुभ और अशुभ निशान कौन से होते हैं और वो हमारे जीवन पे किस प्रकार के प्रभाव डालते हैं। अब गुरु पर्वत के पश्चात हम Shani parvat पे आ जाते हैं। हमारे हाथ में Shani parvat किस स्थान पे होता है, इसके कारक तत्व कौन से हैं, इसके बहुत ज़्यादा दबे होने पर हमारे जीवन पे क्या प्रभाव पड़ते हैं, बहुत ज़्यादा उठे होने पे जीवन पे क्या प्रभाव पड़ते हैं, समतल और सुंदर होने पे हमारे जीवन पे क्या प्रभाव पड़ते हैं और इस पे शुभ और अशुभ निशान हमारे जीवन के ऊपर क्या-क्या प्रभाव डालते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को हम शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों, हम सबसे पहले देखेंगे कि हमारे हाथ में Shani parvat किस स्थान पे होता है। तो दोस्तों, हमारे हाथ में ये चार उंगलियां होती हैं, तर्जनी, मध्यमा, अनामिका और कनिष्ठा। हमारी जो तर्जनी उंगली है उसके बिल्कुल साथ वाली जो सबसे बड़े वाली उंगली है, इसको हम क्या कहते हैं? मध्यमा, अर्थात मिडल फिंगर कहते हैं। ये जो उंगली है ये शनि को रिप्रेजेंट करती है। शनि से संबंधित जो भी कारक हैं वे हमें इस उंगली से प्राप्त होते हैं। और Shani parvat कहाँ होता है? अगर हम अपने उंगली के प्रथम भाव को, अर्थात ये वाला जो आपका भाव है, इसको बिल्कुल सीधा इस प्रकार नीचे कर देते हैं, तो जिस स्थान पर ये आकर के गिरेगा वह जो स्थान है वह क्या कहलाएगा? ये लगभग यहां गिरेगा, तो इसको हम क्या कहेंगे? Shani parvat कहेंगे। क्या कहेंगे? Shani parvat. इसके थोड़ा सा मैं सीमा क्षेत्र के विषय में भी बता देता हूं कि इसका सीमा क्षेत्र क्या होता है। हमारे यहां से एक हृदय रेखा निकलती है और गुरु स्थान तक चली जाती है। इस स्थान से एक रेखा निकलती है और केतु स्थान पे आ जाती है, अर्थात हमारी जीवन रेखा होती है। यहां से इसके साथ बिल्कुल जुड़ते हुए हमारी बुद्धि रेखा आ जाती है और चंद्र स्थान तक आ जाती है।
तो आपकी जो मध्यमा है और जो आपका गुरु पर्वत है, बिल्कुल मध्य से मैंने यहाँ से आपको गुरु पर्वत के विषय में बताया था, तो यहीं से एक सीधी रेखा आप नीचे की तरफ खींच लीजिए इस स्थान तक। गुरु पर्वत इसके इधर का था, उससे इधर का आप ले लीजिए और आपकी अनामिका और मध्य से एक बिल्कुल सीधी रेखा खींच लीजिए और इसको आप हृदय रेखा तक ले आइए।
तो ये जो स्थान होगा इसी को हम Shani parvat कहेंगे।
अब हम Shani parvat पे बढ़ने से पहले एक बार शनि के कारकों के विषय में जानेंगे कि शनि के कारक कौन-कौन से हैं, अर्थात शनि से हमें क्या-क्या प्राप्त होता है। उसके पश्चात हम शनि के पर्वतों पे जाएंगे कि पर्वत उन्नत होने पे क्या हमारे जीवन पे प्रभाव रहते हैं, निम्न होने पे क्या प्रभाव रहते हैं और Shani parvat के सुंदर होने पे हमारे जीवन पे इसके क्या-क्या प्रभाव रहते हैं। तो शनि के जो कारक हैं उनमें जो सबसे पहला जो कारक आता है वह आता है आयु, जीवन और मृत्यु। जो शनि ग्रह है वह आयु का कारक है। आपकी आयु कितनी होगी, अर्थात आप कितना जिएंगे, आपका जीवन कितना चलेगा और मृत्यु कैसे होगी, ये सब कुछ हमें शनि से प्राप्त होता है। शनि ही हमारे जीवन की रूपरेखा तैयार करते हैं। हमारे जीवन के अंदर कौन से रोग आएंगे, कौन से हमें कष्ट प्राप्त होंगे, कब हमारे जीवन के अंदर सफलताएं आएंगी, हर चीज शनि से ही हमें प्राप्त होती है। तो आयु, जीवन और मृत्यु जो है वह शनि का सबसे बड़ा कारक है। जिस प्रकार हम भक्ति के विषय में जानते हैं तो मन में सीधा विचार आता है कि हम गुरु के विषय में बात कर रहे हैं, लेकिन जब हम आयु के विषय में बात करते हैं तो हमारे जो सबसे पहला हमारे दिमाग में आता है वह आता है शनि के विषय में। शनि ही हमें आयु और जीवन के विषय में बताते हैं, हमारा जीवन कैसा यापन होगा और हमारी आयु कितनी होगी, कौन-कौन से रोग और कष्ट हमें अपने जीवन काल में प्राप्त होंगे।
दूसरा जो कारक है शनि का, वह है धन। देखिए, शनि ही एक ऐसा ग्रह है जो आपको धन प्रदान करता है। आप अपने जीवन काल में किस प्रकार का धन प्राप्त करेंगे, कितना धन प्राप्त करेंगे, ये हमें शनि से प्राप्त होता है। हम धन को प्राप्त करने के लिए कितना परिश्रम करेंगे, ये शनि पर ही निर्भर करता है कि हम कितनी मेहनत करके उस धन को प्राप्त करने का प्रयास करेंगे। एक बात मैं आपको बता देता हूं, Shani parvat के अंदर ही जो हमारा Shani parvat होता है, इसके अंदर ही इस प्रकार से रेखाएं खड़ी रहती हैं, एक या दो। यही जो रेखाएं हैं इन्हीं को हम धन रेखा कहते हैं। एक रेखा यहां से भी निकलती है जो इस प्रकार से शनि स्थान तक रहती है, ये सहायक रेखा है। लेकिन जो असली धन रेखा है वह ये रेखाएं हैं। ऐसे जो व्यक्ति होंगे उनके जीवन के अंदर धन की कभी भी अभाव नहीं रहेगा। ऐसे जो लोग हैं हमेशा दूसरों को देने वाले होंगे, कभी भी ऐसे लोगों को अपने किसी के आगे हाथ फैलाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो Shani parvat के ऊपर अगर आपको ये दो रेखाएं नजर आती हैं तो आप ये कह सकते हैं ऐसा जो व्यक्ति होगा अपने जीवन में बहुत अधिक धन प्राप्त करेगा, अच्छा धन प्राप्त करेगा, तृप्ति वाला धन प्राप्त करेगा। तो शनि को जो है धन का कारक माना गया है। हमारे जीवन के अंदर जितना भी धन प्राप्त होगा उसको हम शनि से ही जानेंगे कि शनि हमें कितना धन देंगे और धन को प्राप्त प्राप्त करने के लिए हम कितनी परिश्रम और मेहनत करेंगे। तीसरा जो कारक आता है शनि का, वह आता है हड्डियों संबंधित रोग। आपके जीवन के अंदर आपकी हड्डियों से संबंधित जितनी भी परेशानियां होती हैं वे आपको शनि की वजह से प्राप्त होती हैं। दुर्घटनाओं में हड्डियों का टूट जाना, हड्डियों में दर्द होना, घुटनों में दर्द, ये जितनी भी परेशानियां आपको हड्डियों से संबंधित रहती हैं वे आपको शनि से प्राप्त होती हैं। उसके पश्चात अगला जो कारक आता है वह आता है भक्ति। देखिए, गुरु भक्ति के कारक है, लेकिन भक्ति जो होती है वे शनि के भीतर भी है। अगर किसी व्यक्ति का गुरु पर्वत सुंदर है और Shani parvat उन्नत स्थिति में है, सुंदर स्थिति में है, तो ऐसे जो लोग होते हैं उनके अंदर भी बहुत अधिक भक्ति भाव रहता है। ऐसे जो लोग होते हैं वह परमात्मा को प्राप्त करने के लिए कई प्रकार की साधनाएं करते हैं। ऐसे जो लोग होते हैं साधनाओं के द्वारा भगवान को प्राप्त करने का प्रयास करते हैं।
ऐसे लोगों के अंदर ही कई प्रकार के साहित्यों का ज्ञान भी होता है। तो गुरु के बाद सबसे अधिक जो भक्ति का कारक है वह शनि है। इसके पश्चात अगला आता है त्याग। शनि त्याग का कारक है। कोई व्यक्ति जो अपने जीवन काल में अपनी, जिसको कह सकते हैं, अपनी मोह माया को त्यागना चाहता है, तो और इस दुनिया, इस संसार को छोड़ करके अलग जाना चाहता है, तो ऐसे जो फल है वो भी हमारे को शनि से ही प्राप्त होते हैं। शनि का एक कारक जो है वे त्याग भी है। कार्यों में आतंक, कोई भी कार्य जो आप करते हैं उसके अंदर जितनी भी परेशानियां आती हैं, अर्थात उसको पूर्ण करने में जो जो परेशानियां आती हैं वे शनि के द्वारा ही मानी जाती हैं। क्योंकि शनि कोई भी कार्य जो होगा उसको बिना मेहनत से पूरा नहीं करवाना चाहते हैं। वे चाहते हैं हर व्यक्ति पूर्ण मेहनत करे, पूरी मेहनत करने के बाद उसको उस चीज का फल मिले। तो इसलिए शनि जो है हर कार्य में कुछ न कुछ देरी करते हैं, तो इसलिए शनि को कार्यों में आतंक के लिए भी देखा जाता है। इसके पश्चात अगला जो कारक है वह है सेवा भाव। शनि के जो कारक होते हैं उनमें एक जो कारक है वह है सेवा भाव का। ऐसे जो लोग होते हैं दूसरे व्यक्तियों के प्रति सेवा का भाव रखते हैं, अर्थात अगर ये इनके व्यक्तियों के सामने कोई व्यक्ति दरिद्र है, कष्ट में है, तो ऐसे जो लोग हैं उन लोगों की मदद करने में इनको बहुत ही अधिक प्रसन्नता का भाव मिलता है। एकांत प्रियता, ऐसे जो लोग होते हैं एकांत प्रिय होते हैं। शनि जो है व्यक्ति को एकांत प्रिय भी बनाते हैं। ऐसे जो लोग होते हैं अकेले में रहना, बहुत ज्यादा बात ना करना, इस प्रकार की स्थितियों में भी शनि पहुंचा देते हैं। इसके पश्चात एक जो कारक है वह आलस्य। अगर व्यक्ति कार्य नहीं करेगा तो शनि आलस्य को भी देते हैं, अर्थात आज के काम को कल, कल के काम को परसों, बहुत अधिक सोना, इस प्रकार के दुर्गुण शनि के द्वारा प्राप्त होते हैं। परिश्रम, आप अपने जीवन काल में कितनी मेहनत करेंगे, अर्थात अपने जीवन काल में कहाँ तक पहुंच पाएंगे अपने परिश्रम के द्वारा, ये सब कुछ भी शनि पर निर्भर करता है। शनि ही हमें ये प्रदान करते हैं।
अहंकार अर्थात घमंड। शनि को जैसा कि मैंने आपको बताया धन का कारक माना गया है, तो कई बार लोगों के पास बहुत अधिक धन आ जाता है जिसकी वजह से इनके अंदर अहंकार का भाव जागृत हो जाता है। शनि जो है अहंकार भी दे देते हैं व्यक्ति को। ऐसा जो व्यक्ति होते हैं वे दूसरे व्यक्तियों को निम्न दृष्टि से देखने लगते हैं, दूसरे व्यक्तियों को अपमानित दृष्टि से देखने लगते हैं, जो कि शनि का एक और कारक है। इसके पश्चात अगला जो कारक आता है वह आता है कारावास। शनि का एक जो कारक है वह है कारावास। ऐसे जो लोग होंगे जो अपने जीवन में गलत कार्य करते हैं, गलत चीजें करते हैं, तो शनि जो है वो क्या है? न्यायाधीश। ऐसे जो लोग हैं उनको दंड देने के लिए कारावास जो है वो भी शनि के द्वारा ही दिया जाता है। शनि जो है न्याय के देवता हैं। अगर आप मेहनत नहीं करेंगे, आप दूसरे व्यक्तियों को कष्ट देंगे, चोरी चकारी करेंगे, शराब का सेवन करेंगे या गलत कार्य करेंगे, तो शनि आपको दंड के रूप में कारावास भेज सकते हैं। तो शनि से हमें कारावास के विषय में भी पता लगता है। दुर्घटनाएं, आपके जीवन के ऊपर कौन-कौन सी दुर्घटनाएं होंगी, अर्थात कब कब आपके जीवन पे क्या-क्या कष्ट आएंगे, ये भी शनि का कारक है। एक्सीडेंट होना, हड्डियों का टूटना, ये सब कुछ शनि के द्वारा ही प्रदान किया जाता है। निम्न अधिकारी अर्थात छोटे अधिकारियों के विषय में बात कर रहा हूं, अर्थात मजदूर, छोटी-छोटी पोस्टों पे काम करने वाले जो लोग होते हैं वे भी शनि के अंतर्गत आते हैं, शनि के कारक में आते हैं। जो सेवा का कार्य करते हैं, अर्थात लोगों के घरों में जाकर के किसी की मरहम पट्टी करना और इस सब के जो कार्य होते हैं वे सब शनि के अंतर्गत आते हैं। तो इस प्रकार मैंने इस वीडियो में आपको बताया कि शनि के कारक तत्व कौन-कौन से हैं। थोड़ा-थोड़ा मैंने आपको बताया कि ये जो कारक तत्व है वे हमारे जीवन पे किस प्रकार से प्रभाव डालते हैं। इसके पश्चात अगले वीडियो में हम शनि के पर्वत के विषय में पढ़ेंगे। Shani parvat उन्नत होने पे क्या होता है, निम्न होने पे क्या रहता है होता है, सुंदर होने पे क्या होता है। तो अब इस वीडियो को यहीं पे विराम दे देते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि मेरी सभी वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। धन्यवाद।